नमस्कार, MahaMTB में आपका स्वागत है। मैं चंद्रशेखर नेने। मेरे अभ्यास का विषय है अंतर्राष्ट्रीय Politics, अंतर्राष्ट्रीय जियो जियो Politics. मेरे साथ में सूरज हमारे वीडियोग्राफर है। आज एक ऐसे चीज़ पर हम बात करने वाले, ऐसे स्थिति पर बात करने वाले जिससे विश्व युद्ध शुरू होने का भी खतरा हो सकता है। ये जगह है UKRAINE. UKRAINE जिसको उनकी खुद की भाषा में UKRAINE कहते हैं, इसका अर्थ है सीमावर्ती प्रदेश। रशियन भाषा में इसका अर्थ है सीमावर्ती प्रदेश। 1991 तक UKRAINE ये रशिया का एक पार्ट था, ये रशिया का एक प्रांत था। लेकिन 91 में जब रशिया का विघटन हो गया, रशियन साम्राज्य का विघटन हो गया, उसके बाद में UKRAINE स्वतंत्र हो गया 1991 में। इसके पहले 500 साल तक UKRAINE कभी भी स्वतंत्र नहीं था, वो हमेशा रशिया के अंकित में था। रशिया की भाषा वहाँ बोली जाती है, हालांकि UKRAINE की खुद की भी भाषा है, यूक्रेनियन भाषा है। लेकिन ये सब क्यों हो रहा है, इसका कारण पहले मैं आपको बताता हूँ। अमेरिकन सेना ने जब अफगानिस्तान से पलायन किया, अमेरिका के लोग कितने भी कहे कि हमने यहाँ से निकाला, स्ट्रेटेजिक विड्रॉल, पता नहीं क्या-क्या कहते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ से भाग जाना पड़ा। और इसके बाद में अमेरिका जो एक महाशक्ति है, उस महाशक्ति का जो स्ट्रेंथ था, महाशक्ति का जो दबदबा था, महाशक्ति की जो ताकत थी, वो उसके शत्रुओं के दृष्टि में कम हो गई है। इसके दो प्रमाण हम देख सकते हैं। चीन, चीन ने भी आंका है कि अमेरिका अपने दोस्तों की मदद नहीं करता है, समय आने पे भाग जाता है। तो अब ताइवान, जिसको अमेरिका ने गारंटी दी है कि ताइवान स्वतंत्र रहेगा, तो चीन उसे हथियाने की फिराक में है और वो देख रहा है कि अमेरिका शायद ताइवान के मदद के लिए न आ पाए। वैसे ही व्लादिमीर पुतिन जो रशिया के अध्यक्ष है, वर्तमान अध्यक्ष, उन्होंने भी इस, इस मौके का फ़ायदा उठाया है और उन्होंने UKRAINE में दादागिरी शुरू कर दी है। अपनी जो, अ, अ, आक्रामक नीतियां हैं वो UKRAINE के बारे में उन्होंने शुरू किए। हालांकि दो हज़ार, दो हज़ार चौदह में ही इन्होंने इसका आगाज़ किया था। उन्होंने 2014 में UKRAINE का जो एक छोटा द्वीपकल्प उसके दक्षिण में है जिसको क्रीमिया बोलते हैं, वो क्रीमिया को उन्होंने हथिया लिया। क्रीमिया को उन्होंने सेना भेज के हथिया लिया और अब उसे वो छोड़ने को तैयार नहीं है। क्रीमिया ये काले समुद्र में है, स्थित है, जहाँ पे रशिया की बहुत बड़ी नौ, नौसेना का बेड़ा वहाँ पे स्थित है, जिसको ब्लैक सी फ्लीट कहा जाता है। तो रशिया ने क्रीमिया हथिया लिया, UKRAINE कुछ नहीं कर सका, अमेरिका कुछ भी नहीं कर सका, लेकिन अब वो और आगे जाना चाहते हैं। UKRAINE वैसे काफ़ी बड़ा देश है, उसकी 4 करोड़ लोकसंख्या है। UKRAINE का एरिया अगर आप देखो तो 6 लाख स्क्वायर किलोमीटर है, 6 लाख वर्ग किलोमीटर है। UKRAINE में बहुत अच्छी आबोहवा होने के कारण बहुत अच्छा अन्न धान्य का, ग्रेन्स का उत्पादन होता है। UKRAINE के गेहूँ बहुत फेमस है। वो सारे रशिया को पहले UKRAINE ही गेहूं की सप्लाई करता था, अब वो सारे यूरोप को भी गेहूं सप्लाई करता है। इसके अलावा उनके पास नैसर्गिक वायु मतलब नेचुरल गैस के भी भंडार है, जिसको वो यूरोप को देता रहता है, क्योंकि यूरोप की जो इंडस्ट्रीज़ है, प्लस यूरोप में सर्दियों के जाड़ों के मौसम में जो घर को गर्म करने के लिए नेचुरल गैस लगती है वो भी UKRAINE से ही आती है। तो यूरोप की UKRAINE से काफ़ी घनी मित्रता हो गई है और UKRAINE यूरोप का जो संगठन है नेटो, उसमें जाना चाहता है। UKRAINE को रशिया से कुछ लेना देना नहीं है। इसके पहले UKRAINE के जो राष्ट्रपति थे यानुकोविच, वो यानुकोविच को रशिया से ही बहुत प्यार था और वो तो चाहते थे कि रशिया से कभी अलग न हो, लेकिन UKRAINE की जनता ने उनको पराजित कर दिया इलेक्शन में। अभी के जो प्रेसिडेंट थे वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की, इन, इन्होंने इसी बूते पे प्रेसिडेंटशिप हासिल की है कि हम रशिया की एक न सुनेंगे, हम अपने स्वतंत्र विचार से चलेंगे। लेकिन इसको धमकाने के लिए अभी व्लादिमीर पुतिन ने UKRAINE की बॉर्डर पे सेना ला के रखी है। उन्होंने अपनी पहले एक लाख सेना थी, उसको दुगनी करके दो लाख सेना बना दी है, मिसाइल लॉन्चर वहाँ ला के रखे हैं और सारी तरह से, सारी तरफ से उन्होंने UKRAINE को घेर लिया है। और अब वो UKRAINE को धमका रहे हैं कि आप अपनी, अपनी जो है बिहेवियर उससे बाज आओ, वरना हम आपको तोड़ देंगे, हम आपको अब, अब क्या लड़ाई शुरू कर देंगे। UKRAINE की जो ईस्टर्न बॉर्डर है, मतलब पूर्व भाग है, उस पूर्व विभाग में रशियन बोलने वालों की संख्या अधिकतर है और उनको रशिया से अलग होना बिल्कुल रास नहीं आया था। उन्होंने पहले से कहा था कि हमें तो रशिया में ही रहना है। इस रीजन को डोनबास रीजन कहा जाता है, वो डोनेट्स्क बेसिन जिसको कहते हैं, बेसिन मतलब तलहटी, वो डोनेट्स्क तलहटी में लुहांस्क और डोनेट्स्क ये दो प्रांत आते हैं। ये दो प्रांतों के लोगों ने कह दिया कि हम तो UKRAINE में सम्मिलित होंगे ही नहीं, हम तो रशिया के साथ में ही जाएंगे। और 2014 में जब रशियन सेना घुसी तो इन्होंने भी विद्रोह कर दिया और यूक्रेनियन सैनिकों को मारना शुरू कर दिया। आज के दिन में वो ऐसे बिहेव करते हैं कि जैसे वो स्वतंत्र देश हो, हालांकि यूनाइटेड नेशन ने उन्हें मान्यता नहीं दी है, लेकिन वो रशिया के बिल्कुल पिछलग्गू देश है। और 250 किलोमीटर की लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल आज बनी हुई है, जो 2015 में जो उन, उनमें जो समझौता हुआ UKRAINE और रशिया के बीच में, UKRAINE रशिया के सामने कुछ नहीं है। हालांकि UKRAINE की यूरोप में तीसरे नंबर की आर्मी है, रशिया फ्रांस के बाद में UKRAINE की आर्मी का नंबर आता है, 3 लाख की आर्मी उनके पास है, लेकिन फिर भी वो रशिया से तो टक्कर नहीं ले सकते ना। तो आज के दिन में ये स्थिति है कि UKRAINE और रशिया के बीच में झड़पें होती रहती है। अब वो रशिया के बीच में नहीं होती, डॉनबास के जो रिबेल्स होते हैं, जो विद्रोही होते हैं, उनके बीच में झड़पें होती है। आज तक UKRAINE के काफ़ी सैनिक, तकरीबन, अ, 7000 सैनिक धराशायी हो गए हैं ये सब झड़पों में। तो अभी UKRAINE के जो राष्ट्रपति है उन्होंने गुहार लगाई है अमेरिकन राष्ट्रपति और नाटो के सदस्यों को कि आप हमें अगर सहायता नहीं करोगे, आप हमें बिल्कुल आधुनिक शस्त्रास्त्र नहीं दोगे तो हम रशिया के सामने टिक पाना मुश्किल है।
और यही देख के व्लादिमीर पुतिन ने तीन दिन पहले अमेरिका को अल्टीमेटम भेजा है, UKRAINE के प्रेसिडेंट को नहीं भेजा, अमेरिका को डायरेक्ट अल्टीमेटम भेजा है कि आप इंश्योर करो कि UKRAINE नेटो में सम्मिलित नहीं होगा और UKRAINE की भूमि पर नेटो की मिसाइल, मतलब अमेरिकन मिसाइल नहीं लगेंगे। ये एक तरह से तो धमकी है। अगर ये नहीं हुआ तो हम UKRAINE पर धावा बोल देंगे। तो आज स्थिति बहुत नाजुक बनी हुई है। अमेरिका के जो विदेश मंत्री है एंटनी ब्लिंकन, उन्होंने दो दिन पहले बयान दे दिया। देखो कैसे बयान आते हैं। उन्होंने कहा कि अगर UKRAINE में पुतिन की सेना हमला करती है तो उसमें अमेरिका के सैनिक नहीं भेजे जाएंगे। इसका मतलब हम UKRAINE को हम अपने खुद के भरोसे छोड़ देंगे। अब ये तो शरणागति हुई ना। हालांकि फ्रांस और जर्मनी ने कहा है कि हम इसको मानते नहीं है। उन्होंने पुतिन को बताया है कि आप इससे बाज आओ, आप ये सब नाटक बंद कर दो और अपनी सारी सेनाएं वापस जहाँ से लाए हो वहाँ छोड़ दो और ये झगड़े बंद कर दो। तो इस स्थिति में आज चीज़ आके रुकी हुई है। सिचुएशन यहाँ पर है, लेकिन सिचुएशन बहुत गंभीर है। पुतिन किसी भी समय अगर पुतिन ने हमला बोल दिया तो UKRAINE की सेना उनके सामने ज़्यादा टिकने वाली नहीं है। और ख़ास करके अगर उनको नेटो की सेना, मिसाइल और शस्त्रास्त्र की मदद नहीं मिली, असला बारूद नहीं मिला, तो वो उनके सामने टिक नहीं सकते। और इससे एक बार फिर लोगों में धारणा पक्की बैठ जाएगी कि अमेरिका के दोस्तों की मदद को अमेरिका आता नहीं है। और ये जो बाइडन और उसके अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा तमाचा होगा। अब देखते हैं आगे क्या होता है। आज के दिन में तो पुतिन ने तो बोल ही दिया है कि आप इससे बाज आओ, अमेरिका को अल्टीमेटम दे दिया, UKRAINE को तो पहले से ही बता दिया है। जो डॉनबास रीजन के लोग हैं, जो विद्रोही लोग हैं, उन्होंने भी अभी दादागिरी करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा UKRAINE को तो हम तो स्वतंत्र ही होना चाहते, हमें तो आपके साथ में रहना नहीं है। तो यूक्रेनी भाषा बोलने वाले और रशियन भाषा बोलने वाले, इनके बीच में मनमुटाव है, दोस्ती तो कतई नहीं है। आगे आगे देखिए होता क्या है। वैसे तो UKRAINE एक गरीब देश है, लेकिन गैस जो वो प्रोवाइड करता है यूरोप को, उसमें यूरोप को रुचि है। अच्छा, ये गैस दो जगह से आती है, UKRAINE से भी जाती है और रूस की भी जो गैस है वो UKRAINE की पाइपलाइन से ही जाती है। <clears throat> तो रूस को यह डर है कि अगर लड़ाई हो गई तो UKRAINE वो पाइपलाइन बंद कर देगा। वो पाइपलाइन बंद कर दी, अगर गैस यूरोप को नहीं पहुंची तो यूरोप उसके पैसे नहीं चुकाएगा। व्लादिमीर पुतिन अभी भी खतरे में है क्योंकि अमेरिका ने उन पर बहुत निर्बंध डाले हुए हैं। और अभी एक धमकी बाइडन ने दी है कि अगर व्लादिमीर पुतिन ने ये चालू रखा तो हम ऐसे ऐसे निर्बंध लगाएंगे कि आपको नानी याद आ जाएगी। तो पुतिन ने क्या किया है, बाल्टिक समुद्र में से एक नई पाइपलाइन डालने का प्रोजेक्ट शुरू किया, उसको नॉर्ड स्ट्रीम टू ये कहते हैं उस पाइपलाइन को। अगर ये पाइपलाइन डल गई तो रशिया की गैस डायरेक्टली यूरोप के पास पहुंच जाएगी, UKRAINE से जाने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए इस पाइपलाइन को UKRAINE के प्रेसिडेंट ने विरोध किया है। उसने कहा ये पाइपलाइन तो हमारे देश की स्वाधीनता और सार्वभौमत्व को ख़त्म करने की निशानी है। क्योंकि अगर यूरोप से पैसा नहीं मिला तो हम जिएंगे कैसे, और यूरोप से पैसा तभी मिलेगा जब पाइपलाइन हमारे थ्रू जाएगी, जो आज जा रही है। हालांकि ये पाइपलाइन अभी कंप्लीट नहीं हुई है। इस पाइपलाइन के विरोध में जर्मनी और फ्रांस है। <coughs> और आगे आगे क्या होता है ये अब देखने जैसा है। मैंने आपको ये वीडियो इसलिए किया है कि यहाँ पर ये विश्व शांति को एक बहुत बड़ा खतरा पैदा होने की जगह है। अगर यहाँ पे रशिया ने सचमुच हमला कर दिया और अगर नेटो के देशों ने उसको जवाबदेही उसकी शुरू कर दी, जवाबदेही अगर शुरू हो गई तो ये विश्व युद्ध में परिवर्तित होना ज़्यादा दूर नहीं है। इससे आप, आपको अवगत कराना था और प्लस ये भी कहना था कि अगर पुतिन की दादागिरी चल गई तो चाइना की दादागिरी और बढ़ जाएगी और चाइना अमेरिका को बिल्कुल ताक पे रख देगा। इसका मतलब यह है कि चाइना अगर ताइवान हथिया लेगा तो आगे जाके लद्दाख में भी चाइना कुछ नई चालें रच सकता है। इसलिए हमें आगाह रहना है, हमें इस पे बिल्कुल बारीक से, बारीकी से निरीक्षण पे रखना है। आगे आगे क्या होता है मैं आपके पास ले आऊँगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप अपने मित्र परिवार के साथ शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पे आपके कमेंट्स भेजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपने बेल आइकॉन अभी तक नहीं दबाया तो उसे ज़रूर दबा दीजिए ताकि नए वीडियो जब जब हम बनाएं आपके पास तुरंत इत्तला पहुंच जाए। नमस्ते।